हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम Murmura laddoo की रेसिपी शेयर करेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत डिलीशियस लगते हैं और बहुत इजीली आप इसको बना सकते हैं। तो देखते हैं अपनी डिलीशियस सी रेसिपी को। इनको बनाने के लिए सबसे पहले हम लैया लेंगे। इनको मुरमुरा भी बोलते हैं। इसको रोस्ट करना है। दो से तीन मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। इसी तरीके से इसको चलाते रहेंगे। हम इसको तब तक रोस्ट करेंगे जब तक कि ये क्रंची नहीं हो जाए। इसको रोस्ट करते टाइम जो गैस का फ्लेम है वो लो रखेंगे, क्योंकि हाई फ्लेम पे जो लैया है वो जल जाएगी। इसकी क्वांटिटी भी आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रखिए। अगर आपको ज़्यादा लड्डू बनाने हैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में लीजिए, अगर कम लड्डू बनाने हैं तो उसी हिसाब से लीजिए। आप देख सकते हैं जो लैया है उसकी क्वांटिटी कम लग रही है पहले से, क्योंकि ये रोस्ट हो चुकी है। ये देखिए अच्छे से रोस्ट हो गई है। गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है, इसको ठंडा हो जाने देंगे। ये पैन में मैं घी डाल रही हूँ लड्डू बनाने के लिए। देसी घी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और अच्छे से लड्डू बनेंगे। ये गुड़ है, ये 250 ग्राम्स गुड़ है, इसको मैंने ग्रेट कर लिया था। आप चाहें तो छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए गुड़ के, या फिर ग्रेट कर लीजिए, जैसा भी आपको सही लगे कर लीजिए। इससे क्या होगा, जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा बहुत जल्दी और इसमें लम्स भी नहीं रहेंगे। गुड़ को लो फ्लेम पे ही मेल्ट करेंगे और इसको कॉन्स्टेंटली चलाते रहेंगे। इसको मेल्ट होने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और अच्छे से चला लेंगे इसको, जिससे कि इसमें एक भी गांठ ना रहे। इसमें बबल्स आने लगे हैं, बस गुड़ हो चुका है। अभी एक कटोरी मैंने ये ठंडा पानी लिया है, इसमें गुड़ को डाल के देखेंगे। ये देखिए जो गुड़ है वो जमने लगा है। बस इतना ही रखना है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। देखिए गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। इसको चला लेंगे थोड़ा सा। यहाँ पर हमने जो मुरमुरा रोस्ट करके रखे थे वो डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे गुड़ में इसको। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो गुड़ है उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे कि जो लड्डू हैं वो अच्छे से बन जाएं। इस तरीके से चलाते रहेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने इनको। अब ये हल्का हल्का गर्म रहे उसी टाइम पे हमें लड्डू बनाने हैं, नहीं तो ये ठंडा हो जाएगा तो ये जम जाएगा। पैन को नीचे उतार लेंगे और ये मैंने एक कटोरी में पानी लिया है, इसमें हाथ को भिगो के और इस तरीके से लड्डू बना लेंगे।
ये देखिए, जो मिक्सचर है वो हल्का हल्का गर्म रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके हाथ जल सकते हैं। लड्डू में फ्लेवर के लिए आप इलायची पाउडर, सौंठ पाउडर या काली मिर्च जो भी मिक्स करना चाहें मिक्स कर सकते हैं। मैंने इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है, इसलिए मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। आप देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस लड्डू बनके तैयार हैं और बहुत ईजिली आप इनको बना सकते हैं। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.